नमस्कार दोस्तों, तो भूगोल, भारत के भूगोल संबंधित जितने भी प्रश्न आए हुए हैं यूपीपीसीएस में, उसको हम देख रहे थे। 2012 से 2014 तक के सारे प्रश्नों को हमने देख लिया है। इस वीडियो में 2015 और 2015 में ही री एग्जाम हुए थे, तो उन सारे प्रश्नों को हम देखेंगे। सबसे पहला जो प्रश्न है, भारत के किस राज्य में गन्ने की खेती के अंतर्गत सबसे अधिक भूमि है? तो उत्तर प्रदेश राज्य ऐसा राज्य है जहाँ गन्ने की खेती के लिए सबसे ज़्यादा भूमि आवंटित की हुई है। तो विकल्प बी इसका ऐसा सही आंसर हो जाएगा। और अगर इसी क्वेश्चन में पूछ लेता कि दूसरा वैसा कौन सा राज्य है जहां गन्ने की खेती के लिए भूमि आवंटित है, तो महाराष्ट्र है। पहले नंबर पे उत्तर प्रदेश, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र। अच्छा, एक दो फैक्ट और भी है कि विश्व में सबसे ज़्यादा गन्ना उत्पादन कहाँ होता है? तो ब्राज़ील में होता है, ये ध्यान रखना है। और गन्ने की खेती के लिए पानी की अधिक मात्रा चाहिए होती है, तो ये दो फैक्ट भी एक्स्ट्रा हो गया। नेक्स्ट, निम्नलिखित नदियों में से किसको दक्षिण की गंगा कहा जाता है? तो दक्षिण की गंगा कावेरी नदी को कहा जाता है, इसलिए विकल्प ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, कावेरी नदी का उद्गम स्थान कौन सा है? तो कावेरी नदी का उद्गम स्थान है ब्रह्मगिरी, पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला का ब्रह्मगिरी नामक स्थान से निकलती है। नेक्स्ट, भारत के निम्नलिखित तटों में से कौन कृष्णा डेल्टा एवं कैप कमोरिन के मध्य स्थित है? तो कोरोमंडल तट ये जो है ये कृष्णा डेल्टा और कैप कमोरिन के मध्य स्थित है। अगर आप मैप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। और कोरोमंडल तट के ऊपर आपको पूर्वी साइड में ही उत्तरी सरकार तट मिलेगा, जबकि जो मालाबार तट है और कोंकण तट है ये पश्चिमी भारत के तटों के पास आपको मिलेगा। देखिए यहाँ पर व्याख्या में लिखा हुआ है कि भारत का पश्चिमी तटीय मैदान संकीर्ण है, इसके उत्तरी भाग को कोंकण तट और दक्षिणी भाग को मालाबार तट कहते हैं, जबकि पूर्वी तटीय मैदान में उत्तरी सरकार तट एवं कोरोमंडल तट शामिल है। उत्तरी सरकार तट का विस्तार गोदावरी डेल्टा से उत्तरी तटीय भाग तक है, जबकि कोरोमंडल तट कन्याकुमारी, जिसको केप कमोरिन भी कहते हैं, से कृष्णा डेल्टा तक विस्तारित है। तो यही मेन बात था। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली और आगरा के मध्य वर्ष के अधिकांश समय में यमुना नदी मृत हो जाती है। तो ये बात सही है कि दिल्ली और आगरा के बीच में जो यमुना नदी आती है तो अधिकांश समय ये मृत जैसी रहती है, मतलब कि डेड डेथ स्थिति रहता है इसका। कारण इसके पीछे क्या है? यमुना असतत वाहिनी नदी है, तो ये गलत है। यमुना असतत नहीं, सतत वाहिनी नदी है, मतलब हमेशा बहती रहती है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि प्रदूषण के कारण दिल्ली और आगरा के मध्य में अधिकांश समय में ये यमुना नदी डेड पाई जाती है। वही व्याख्या में लिखा हुआ है कि सतत वाहिनी नदी है यमुना, और इसका उद्गम स्थान कहाँ है यमुना, ये यमुना नदी का? तो यमुनोत्री ग्लेशियर इसका उद्गम स्थान है। और दिल्ली और आगरा के मध्य वर्ष के अधिकांश समय में यमुना नदी मृत हो जाने के कारण प्रदूषण है। अच्छा, अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया।
निम्नलिखित में से कौन भारत में ज्वालामुखी द्वीप है? तो भारत में ज्वालामुखी द्वीप उपलब्ध विकल्प के हिसाब से बैरन द्वीप है, ठीक है। अच्छा, बैरन द्वीप सिर्फ भारत में ही ज्वालामुखी द्वीप नहीं है, ये एशिया का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी द्वीप है बैरन द्वीप, जो कहाँ मिलेगा हमको? अंडमान निकोबार द्वीप का जब मैप देखेंगे तो वहाँ हमें मिल जाएगा ये। अच्छा, जब अंडमान निकोबार के बारे में बात कर ही रहे हैं तो कुछ फैक्ट्स मैंने कलेक्ट कर रखे हैं, वो देख लीजिए, एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहला फैक्ट तो ये है कि अंडमान और निकोबार ये दोनों को 10 डिग्री चैनल अलग करता है। मैं पेन का यूज कर लेता हूँ थोड़ा सा तो आपको पता चलेगा। ये देखिए 10 डिग्री चैनल जो है अंडमान और निकोबार के बीच में है। एक और चैनल इससे पूछा जाता है 6 डिग्री चैनल। तो जो निकोबार है और सुमात्रा है, ग्रेट निकोबार और सुमात्रा, इन दोनों के बीच का जो चैनल है वो 6 डिग्री चैनल है। तो क्वेश्चन पूछ लेगा कि ग्रेट, ग्रेट निकोबार और सुमात्रा के बीच में कितने डिग्री चैनल अलग करता है, तो 6 डिग्री चैनल, जबकि अंडमान और निकोबार को अलग करने वाला चैनल है 10 डिग्री चैनल, ठीक है, ये बात हो गया। अच्छा, भारत का दक्षिणतम बिंदु जिसको इंदिरा पॉइंट कहते हैं वो भी अंडमान निकोबार में ही है। अंडमान निकोबार का ग्रेट निकोबार जो है द्वीप उस पर ये है, और यही ग्रेट निकोबार के बारे में भी बात मैं कर रहा था। ग्रेट निकोबार और सुमात्रा के बीच की जो चैनल है वो 6 डिग्री का है, और ग्रेट निकोबार पर ही इन भारत का दक्षिणतम बिंदु है जिसका नाम क्या है, इंदिरा पॉइंट। और उत्तरतम बिंदु क्या है ये आप बताइए कमेंट बॉक्स में। एक दो फैक्ट और है, डक्कन पैसेज आपको मिलेंगे, तो ये मिलेगा आपको साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में मिलेगा डक्कन पैसेज। और एक खास बात यह है कि यही साउथ अंडमान में जो पोर्ट ब्लेयर है, प्रशासनिक हेडक्वार्टर मतलब कि एडमिनिस्ट्रेटिव हेडक्वार्टर जो है अंडमान निकोबार का कैपिटल, वो यही है पोर्ट ब्लेयर। किस पे? साउथ अंडमान द्वीप पर। एक खास और और, और है खास बात की कोको स्ट्रेट, तो कोको स्ट्रेट आपको मिलेगा नॉर्थ अंडमान और कोको द्वीप के बीच में। ये कोको द्वीप पर म्यांमार का राज्य है, तो कोको द्वीप और को, ये नॉर्थ अंडमान के बीच में कोको स्ट्रेट आपको मिलेगा जब आप मैप देखेंगे तो। तो ये सारी बातें थी। अच्छा, इसमें द्वीपों की संख्या पाँच सौ बहत्तर है, 572। मैं जल्दी जल्दी सारा बोल देता हूँ फिर से। 10 डिग्री चैनल अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है। 6 डिग्री चैनल ग्रेट निकोबार और सुमात्रा द्वीप को अलग करता है। उसके बाद भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट, वो ग्रेट निकोबार पर ही स्थित है। एक डेक्कन पैसेज मिलेगा मैप में, वो साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में है और साउथ अंडमान पर ही ये पोर्ट ब्लेयर स्थित है, ठीक है। कोको स्ट्रेट ये नॉर्थ अंडमान और कोको द्वीप के बीच में है और कोको द्वीप पर राज्य म्यांमार का है। द्वीपों की संख्या की बात करें तो पाँच सौ बहत्तर इन फाइव हंड्रेड सेवेंटी टू द्वीप हैं अंडमान निकोबार में, और वैरन द्वीप अंडमान निकोबार में ही मिलेगा, जो न सिर्फ भारत का ज्वालामुखी द्वीप है बल्कि ए, साउथ एशिया का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी द्वीप है। अब आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं। भारत में आधे से अधिक सोयाबीन का उत्पादन प्राप्त होता है, तो भारत में आधा से ज़्यादा सोयाबीन का उत्पादन सिर्फ और सिर्फ मध्य प्रदेश में ही प्राप्त हो जाता है, तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, जब सोयाबीन की बात कर ही रहे हैं तो हमें ये पता होना चाहिए कि सोयाबीन में सबसे ज़्यादा प्रोटीन की मात्रा होती है, मतलब साइंस के दृष्टि से मैं बोल रहा हूँ, ये क्वेश्चन बनते हैं साइंस में। अच्छा, सबसे ज़्यादा प्रोटीन की जो मात्रा होती है, प्रोटीन की कमी हो जाने से कौन सा रोग होती है, ये भी पूछता है कभी कभी। तो मेरास्मस रोग या सूखा रोग या फिर क्वाशियोरकर रोग भी बच्चों में हो जाता है। तो याद रखना है, प्रोटीन की कमी से मेरास्मस रोग या सूखा रोग जिसको कहते हैं और क्वाशियोरकर रोग, ये दोनों रोग हो जाते हैं प्रोटीन की कमी से। जो सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? सोयाबीन में। सबसे ज़्यादा पाया कहाँ जाता है सोयाबीन, मतलब खेती कहाँ होती है? तो मध्य प्रदेश में, ठीक है। अच्छा, प्रोटीन का काम क्या होता है शरीर में? सेल वृद्धि करना और सेल की मरम्मत करना, मतलब कोशिका की वृद्धि और कोशिका की मरम्मत करना। यहाँ तक कि ये एंटीबॉडी के रूप में भी काम करता है प्रोटीन और शरीर को सुरक्षा प्रदान करता है। एक खास बात और है कि मेटाबॉलिज्म की जब का, काम होता है हमारे शरीर में तो एंजाइम के रूप में काम करता है प्रोटीन। तो ये चार पांच फैक्ट थे, मैंने जोड़ जाड़ के बता दिया है। क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है इन सब बातों से। नेक्स्ट है श्वेत क्रांति संबंधित है, तो श्वेत क्रांति दरअसल दूध उत्पादन से संबंधित है, तो विकल्प बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, जब दूध उत्पादन की बात कर रहे हैं तो वर्गीज कुरियन का नाम याद आना चाहिए, क्योंकि फादर ऑफ मिल्क रेवोल्यूशंस के नाम से जाने जाते हैं वर्गीज कुरियन। अच्छा, हमने जब वो पढ़ा था आर्थिकी तो उसमें एक बात था कि दूध के उत्पादन में उत्तर प्रदेश शीर्ष राज्य में है, मतलब सबसे ज़्यादा दूध उत्पादन के मामले में राज्यों की श्रेणी में उत्तर प्रदेश एक नंबर पर है। और भारत में दूध की उपलब्धता तीन सौ चौरानवे ग्राम प्रतिदिन प्रति व्यक्ति है, ठीक है। अगर पूरी दुनिया के स्तर पर बात करें तो दूध उत्पादन में भारत सबसे एक नंबर पर है। और याद कीजिए, जब आप उत्तर प्रदेश की समीक्षा, ये आर्थिक समीक्षा देख रहे थे जो वीडियो अपलोडेड है, तो उसमें एक समूल शब्द आया था। क्या मतलब है समूल का? तो सहारनपुर मिल्क, सहारनपुर महिला मिल्क यूनियन, ऐसे करके इसका फुल फॉर्म है। तो अभी ऐसे क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि बजट में था ये, सॉरी आर्थिक सर्वे में था कि समूल की स्थापना कहाँ हुई है, तो सहारनपुर जनपद में हुई है। और समूल का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म है सहारनपुर महिला मिल्क यूनियन, ठीक है। अच्छा, एक दो बातें और था, जब दूध की बात कर रहे हैं तो थोड़ा देख लेते हैं। यूपी में सबसे ज़्यादा दूध देने वाली गाय की नस्ल का क्या नाम है? साहिवाल। और इंडिया में सबसे ज़्यादा गाय के ये दूध देने वाली गाय का नस्ल का क्या नाम है? गिर। विश्व के स्तर पर सबसे ज़्यादा दूध देने वाली नस्ल का क्या नाम है? हेल्स्टीन फीजियन। और ये, ये सानेन बकरी जो है वो क्या कही जाती है? सानेन बकरी शायद गरीबों की गाय कही जाती है क्या? नहीं नहीं, दूध की रानी कही जाती है। सानेन बकरी दूध की रानी कही जाती है। और गरीबों की गाय तो बकरी को कहा था गांधी जी ने। तो ये बातें कुछ कुछ थी जो इससे संबंधित बातें हैं। नेक्स्ट, अब 2015 में जो री एग्जाम हुए थे उसके प्रश्न हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों के मत्स्य उत्पादन का सही अवरोही क्रम बताइए। तो इसमें कुछ बातें हैं, उसको जरूर देख लीजिएगा। पहले मैं इसका आंसर बता देता हूँ। इसका आंसर ऐसे है सी, आंध्र प्रदेश, गुजरात, केरल, तमिलनाडु। लेकिन इसको करंट डेटा से मैं अपडेट करता हूँ।
देखिए, जब घटना चक्र का आर्थिकी निकला है, उसका पेज नंबर इकतालीस में ये बात है दर्ज कि पाँच शीर्ष राज्यों की अगर श्रेणी की बात करें मत्स्य उत्पादन में, मतलब मछली के उत्पादन में, तो सबसे ज़्यादा मछली उत्पादन आंध्र प्रदेश में होता है, फिर वेस्ट बंगाल में होता है, फिर उड़ीसा में होता है, फिर तमिलनाडु में, फिर गुजरात में। मैं फिर से बोलता हूँ, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, तमिलनाडु और गुजरात, यानी कि सबसे ज़्यादा मछली उत्पादन आंध्र प्रदेश में होता है, ठीक है। और तीसरे नंबर पे देख रहे हैं आप, देखिए मैं पेन का यूज करता हूँ, तीसरे नंबर पे क्या लिखा हुआ है? तीसरे नंबर पर उड़ीसा लिखा हुआ है। अब देखिए उसी घटना चक्र के बारे में मैं बताता हूँ। पेज नंबर 85 में जब आप देखेंगे तो पेज नंबर 85 में आपको मिलेगा यूपी का सर्वे। यूपी के सर्वे में लिखा हुआ है, मतलब आर्थिक सर्वे, यूपी के सर्वे में लिखा हुआ है कि मत्स्य उत्पादन में दुनिया में दूसरे नंबर पर भारत आता है और उत्तर प्रदेश का स्थान तीसरा है। आपको समझ में आ रहा है बात, क्या कंट्राडिक्शन है? मैं फिर से बता रहा हूँ, एक ही किताब है घटना चक्र का, पेज नंबर 41 में लिखा हुआ है कि तीसरा राज्य जो है मछली के उत्पादन में वो उड़ीसा है और सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है आंध्र प्रदेश में और दूसरे उत्पादन होता है वेस्ट बंगाल में। इसमें कोई विवाद नहीं, उसमें भी यही बात लिखा हुआ है 85 नंबर भी पेज में भी। लेकिन तीसरे नंबर पे यहाँ लिखा हुआ है उड़ीसा और यहाँ पे लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश। अब सवाल है कि मानेंगे किसको? तो देखिए अब यहाँ पर एक तर्क भी है। ये जो डेटा दिया हुआ है पेज नंबर 41 वाला, वो 18 से 19 वाला डेटा है, ठीक है, 18 से 19 वाला। और ये जो डेटा है 85 नंबर पेज पर, ये दरअसल एक करेंट डेटा है, इससे नया डेटा ये है। तो मानना यही है जो उत्तर प्रदेश सर्वे में बताया है, क्योंकि उत्तर प्रदेश सर्वे उत्तर प्रदेश सरकार का प्रमाणिक डॉक्यूमेंट है। तो ध्यान रखना है, तीसरे नंबर पे जो मछली उत्पादन में आता है नाम, वो उत्तर प्रदेश का आता है, ठीक है। पहला नंबर पे अरुणाचल या आंध्र प्रदेश, दूसरा पे बस वेस्ट बंगाल और तीसरा पे यूपी, यूपी के डॉक्यूमेंट के अनुसार और लेटेस्ट फैक्ट के अनुसार। उम्मीद है आप समझ गए होंगे मैं जो कहना और बताना चाह रहा हूँ। प्रमाणिकता की बात भी मैंने कर दी है, पेज नंबर 41 और 85 पे आप जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट जो प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से मिलाना है। एक में जनजाति है, दूसरे में राज्य है। तो टोडा जनजाति जो है वो टोडा जनजाति तमिलनाडु में मिलती है। ये पिछले वीडियो में भी हमने कई बार चर्चा कर लिया है। और तो इसलिए एक का तीन है, तो एक का तीन तो दो विकल्प में एलिमिनेट तो हो नहीं रहा है। अब ये और आगे देखते हैं, लेपचा जनजाति आपको सिक्किम में मिलेगी, तो बी का एक सिर्फ और सिर्फ एक ही विकल्प में है, तो विकल्प बी इसका सही आंसर हो जाएगा। मैं सही सही पढ़ देता हूँ कि टोडा जनजाति तमिलनाडु में, लेपचा जनजाति सिक्किम में, बिरहोर जनजाति झारखंड में और गारो जनजाति मेघालय में। तो अच्छा, कुछ कुछ याद रखने वाले फैक्ट बता देता हूँ। देखिए, गारो जनजाति जो है ना, गारो के नाम से आपको गारो हिल मिलेगा। कहाँ? गारो खासी जयंती आपको मिल जाएगा, नॉर्थ ईस्ट वाले जब मैप देखेंगे फिजिकल मैप, उसमें मिल जाएगा। तो गारो हिल पर ही गारो जनजाति रहती है और गारो हिल है कहाँ? मेघालय में। अच्छा, एक दो फैक्ट और है जिससे ये फैक्ट याद रह जाएंगे, मेरा जैसा उम्मीद है। टोडा जनजाति के बारे में तो आपको तो कई बार बता ही चुका हूँ कि आप जैसे ही मैप देखेंगे तो दक्षिण भारत की सबसे जो ऊंची चोटी है वो अनामुडी है, जिसकी ऊंचाई है छब्बीस सौ पंचानवे मीटर। आपको रिवीजन हो रहा होगा ये सब बोलने से।
और ये चोटी, अनामुडी चोटी किस पर्वत पर है? अन्नामलाई पर्वत पर। तो अन्नामलाई पर्वत और फिर उसके ऊपर में आप देखेंगे, यानी नॉर्थ साइड में, उत्तर दिशा में अन्नामलाई पर्वत के, तो पालघाट मिलेगा। और पालघाट के ऊपर आपको नीलगिरी पर्वत मिलेगा। मतलब ये हुआ कि नीलगिरी और अन्नामलाई पर्वत के बीच में पालघाट है। तो जो नीलगिरी है, इसी नीलगिरी पर्वत पर या फिर पालघाट में मूल रूप से जो जनजाति रहती है उसी का नाम है टोडा। और इनका जो मेन काम है वो है पशुपालन, यानी कि भैंस का पालन करने का काम इनका मेन है। और जब नीलगिरी की बात कर ही रहे हैं तो नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी डोडा बेटा है, आपने भी देखा होगा, जिसकी ऊंचाई छब्बीस सौ सैंतीस मीटर है, ठीक है। लेकिन दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन है? अनामुडी है, जो अन्नामलाई पर्वत पर है, छब्बीस सौ पंचानवे मीटर, यानी सत्ताईस सौ में पाँच मीटर कम है, ठीक है। तो ये हो गया टोडा जनजाति के बारे में। अब एक है बीरहोर जनजाति। तो बीरहोर जनजाति झारखंड में है, आपको तो याद रहेगा ही, लेकिन एक बात बता देता हूँ, इनके बारे में एक मान्यता है कि जिस पेड़ को ये छू देते हैं ना बीरहोर जनजाति, उस पर बंदर कभी चढ़ते ही नहीं है। तो ये, और ये पाए कहाँ जाते हैं? झारखंड में। अच्छा, गारो के बारे में बता ही दिया, गारो हिल्स हैं और लेपचा सिक्किम में है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो जो सही सुमेलित है पहले उसे देख लेते हैं। एक साइड है गर्म जल स्रोत, दूसरे साइड उसकी अवस्थिति है। तो मणिकरण गर्म जल स्रोत हिमाचल प्रदेश में मिलेगा, अनहोनी गर्म जल स्रोत मध्य प्रदेश में मिलेगा, तप्त पानी गर्म जल स्रोत ये उड़ीसा में मिलेगा, जबकि ज्वालामुखी जो है ये दरअसल जम्मू एंड कश्मीर में नहीं, ये कांगड़ा जिला हिमाचल प्रदेश में मिलेगा, ठीक है। और ज्वालामुखी के बारे में एक बात और है गर्म जल स्रोत के बारे में कि हिंदू धर्म के प्रसिद्ध इक्यावन शक्तिपीठों में से एक ज्वालामुखी शक्तिपीठ यहीं स्थित है। कहाँ? कांगड़ा जिला हिमाचल प्रदेश में। तो विकल्प बी इसका सही आंसर था। नेक्स्ट, दूध गंगा नदी निम्न में से किसमें अवस्थित है? तो दूध गंगा नदी जम्मू एंड कश्मीर में भी है और उत्तराखंड में भी है। व्याख्या में देखिए लिखा हुआ है, दूध गंगा नामक नदियां जम्मू कश्मीर के अतिरिक्त उत्तराखंड एवं महाराष्ट्र में भी प्रवाहित होती है। अभी लिखिए महाराष्ट्र का भी नाम आ गया, तो इस हिसाब से ये ए और सी दोनों इसका आंसर हो जा रहा है। और उत्तर प्रदेश ने विकल्प सही क्या माना था? ए माना था, यानी जम्मू एंड कश्मीर माना था। तो ध्यान रखना कि पहले ये जम्मू कश्मीर को मान चुके हैं यूपीपीसीएस आयोग। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ध्वस्त नगर नहीं है? ध्वस्त नगर को अंग्रेजी में घोस्ट टाउन कहते हैं। तो ध्वस्त नगर कौन सा नहीं है? तो जो अच्छा जो नहीं है उसे पहले देख लेते हैं। चरखारी नहीं है, क्यों? क्योंकि चरखारी महोबा जिले के पास एक वर्तमान नगर है, अभी भी चरखारी नगर है, तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। तो फिर घोस्ट नगर है कौन कौन सा? धनुषकोडी घोष नगर है, घोस्ट नगर है, जिसको घोस्ट नगर मतलब ध्वस्त नगर, पहले नगर था जमाने के किसी इतिहास में, अब नहीं है नगर ये। तो धनुषकोडी, कुलधारा और लखपत, ये तीनों क्या है? ध्वस्त नगर है। थोड़ा थोड़ा और बारीक बात जान लेते हैं, क्योंकि ऐसे ही घुमा घुमा के पूछ देता है क्वेश्चन, अभी कुछ रहेगा फिर इर्द गिर्द से पूछ देता है। तो देखिए धनुषकोडी आपको पता है कहाँ मिलेगा? जब आप इंडिया का मैप देखेंगे तो गल्फ ऑफ मन्नार आपको याद आ ही रहा होगा, कोरोमंडल तट, अभी तो बात किया था कोरोमंडल तट के बारे में।
तो कोरोमंडल तट, गल्फ ऑफ मन्नार, वहीं पे आपको पाक स्ट्रेट मिलेगा जो श्रीलंका और भारत को अलग करता है। और फिर पंबन चैनल भी वहीं पर मिलेगा। वहीं पे है धनुषकोडी। और कहते हैं कि ज़माने के किसी इतिहास में यहाँ एक अच्छा शहर हुआ करता था धनुषकोडी पर, मगर अब ये शहर ध्वस्त हो चुका है। तो इसी को घोस्ट टाउन यानी ध्वस्त नगर कहते हैं, ठीक है। अब आते हैं कुलधारा के बारे में। कहाँ मिलेगा कुलधारा हमें? जब आप राजस्थान का मैप देखेंगे तो जैसलमेर आपको आसानी से दिखेगा, और जैसलमेर के पास ही, शायद ये एटलस वाले मैप में ना दिखे लेकिन आप गूगल पे देखेंगे तो आपको मिल जाएगा, जैसलमेर के पास ही आपको कुलधारा मिलेगा। और कुलधारा के पास ही वहाँ पर डिजर्ट नेशनल पार्क भी है। तो कुलधारा ना मिले तो डिजर्ट नेशनल पार्क जरूर देखिएगा, वहीं पर है कुलधारा। और इसका निर्माण जो है कुलधारा का, ये पालीवाल ब्राह्मणों ने किया था। और कहते हैं कि वहाँ के कुछ शासक थे तो वो लोग बहुत मतलब जोर ज़बरदस्ती करते थे, तो उन लोग वहाँ से चले गए जो लोग रहते थे मतलब कुलधारा जगह पर, और उन्होंने साप श्राप दे दिया, कुछ श्राप दे दिया होगा, नकारात्मक श्राप, तो कुलधारा इसलिए नगर ध्वस्त हो गया, यानी घोष नगर कहलाने लगा। कहाँ है? जैसलमेर के पास। अब एक है लखपत। लखपत कहाँ मिलेगा? तो लखपत तो मैप में आपको मिल जाएगा, लिखा हुआ है। जैसे ही आप गुजरात वाला मैप देखेंगे, भारत के मैप में गुजरात वाला पार्ट, तो वहीं पर आपको कोरी क्रिक दिखेगा। कोरी क्रिक के मुहाने पर ही लखपत नाम का लगा लिखा हुआ है, लखपत अंग्रेजी में लिखा हुआ है लखपत। तो लखपत ये कच्छ में है, कच्छ कहाँ? गुजरात में है, ठीक है। तो लखपत, कुलधारा, धनुषकोडी ये तीनों है ध्वस्त नगर, इसी को अंग्रेजी में घोस्ट टाउन कहते हैं। और सबके बारे में थोड़ी थोड़ी स्टोरी मैंने इसलिए बता दी ताकि याद रखने में थोड़ा आसानी हो। आप वीडियो बढ़ा बढ़ा के देख लीजिएगा दो तीन बार एग्जाम में जाने से पहले, तो लाभ तो करेगा ही। नेक्स्ट है, भारत की निम्न झीलों में से कौन जम्मू एवं कश्मीर में अवस्थित है? तो जम्मू और कश्मीर में अवस्थित जो है वह है अंचार झील। श्रीनगर के पास अंचार झील है। मैप में दिखता नहीं है, लेकिन जब आप गूगल मैप में देखेंगे तो आपको दिख जाएगा अंचार झील, ठीक है। जो अन्य झील है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं, क्योंकि ये सब पिछले वाले वीडियो में हमने देखा है कि आया हुआ है। तो फुलहर झील जो है, सॉरी फुलझर झील, ये यूपी में ही है। यूपी के मैप में आसानी से दिखता नहीं है, गूगल मैप देखेंगे दिख जाएगा। फुलझर झील कहाँ पे है? पीलीभीत जो जिला है, तो पीलीभीत के पास ही है फुलझर झील झील। और कहते हैं कि गोमती नदी जो है, गोमती नदी का उद्गम स्थान फुलझर झील ही है। अच्छा, एक प्रश्न मुझे करने का मन है आपसे, जो प्रदेश की राजधानी है लखनऊ, वो किस नदी किनारे बसी हुई है? आपको पता है बहुत अच्छे से तो कमेंट मत कीजिएगा, अगर थोड़ा कन्फ्यूजन जैसा है तो ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा। फिर है कोलेरू झील, तो कई बार हर लगभग लगभग हर साल ये विकल्प में है ही, विकल्प बन के आ जाता है। कोलेरू झील आपको पता है कि आंध्र प्रदेश में है, और जब आंध्र प्रदेश में झीलों की बात कर रहे हैं तो पुलीकट झील तो आपको समझ में आ ही रहा होगा, जो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर है पुलीकट झील। और एक हुसैन सागर झील के बारे में भी मैंने 2012 वाले वीडियो में बात किया है, जो कि वर्तमान पहले तो आंध्र प्रदेश में था, लेकिन अब तेलंगाना अलग हो गया 2014 में। तो हुसैन सागर झील हैदराबाद के पास आपको मिल जाएगा, हुसैन सागर झील। और जब हैदराबाद के बारे में बात कर रहे हैं तो हैदराबाद शहर कौन से नदी के किनारे है? चलिए बता ही देता हूँ, मूसी नगर नदी के किनारे है।
अच्छा, अब एक अच्छा ये तो हो गया अंचार झील। अब हमीरसर झील, तो हमीरसर झील आपको मिल जाएगा गुजरात में मिल जाएगा आपको हमीरसर झील। और हमीरसर झील के साथ साथ एक लखतर झील भी है गुजरात में। तो हमीरसर झील और लखतर झील, हमीरसर झील मैप में दिखता नहीं है तो, लेकिन आपको लखतर झील मिल जाएगा। लखतर झील वहीं जहाँ नाल सरोवर है ना, अभ्यारण्य, पक्षी अभ्यारण्य, वहीं पर लखतर झील। हमीरसर झील पता है कहाँ पर है? अभी एक अजय देवगन की पिक्चर आई थी भुज करके, तो भुज स्थान जैसे ही ढूंढेंगे ना आप तो वहीं पर हमीरसर झील है। अब नेक्स्ट देखते हैं, सूची एक और सूची दो, झीलें और अवस्थिति देखनी है। तो अष्टामुडी झील, फिर से देखिए झील से ही क्वेश्चन है। अष्टामुडी झील केरल में है, पुलिकट झील तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश की सीमा पर है, तो आंध्र प्रदेश तो कहीं है नहीं, इसलिए तमिलनाडु ही इसका आंसर हो जाएगा। तो पुलिकट झील तमिलनाडु में। और रूपकुंड कहाँ है? रूपकुंड उत्तराखंड में मिलेगा, सूरजकुंड हरियाणा में मिलेगा। देख लीजिए सब कुंड कुंड है, सूरजकुंड हरियाणा में, रूपकुंड उत्तराखंड में। चमोली के पास रूप ये रूपकुंड मिल जाएगा आपको जब आप मैप में देखेंगे तो। ऐसे मैप में लिखा हुआ है नहीं, गूगल मैप में आपको देखना पड़ेगा। अच्छा, आंध्र प्रदेश की सीमा पर है, ये तो मैंने बोल ही दिया कि पुलिकट झील आंध्र प्रदेश की सीमा पर है। आंध्र प्रदेश में एक और कौन सा झील है आपको याद आ रहा है? अभी बात किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की निम्न मिट्टियों में से कौन बेसाल्ट लावा के अपक्षय के कारण निर्मित हुई है? तो बेसाल्ट लावा के उपक्षय, उपक्षय लिखा हुआ, उपक्षय के कारण जो निर्मित हुई है वो रेगुर मिट्टी निर्मित हुई है। विकल्प डी इसका सही आंसर है। अच्छा, रेगुर मिट्टी के बारे में कितने फैक्ट हम जानते हैं? देखिए सात आठ फैक्ट मैं नोट करके रखा हूँ क्योंकि बार बार आता है एग्जाम में, तो देखिए मैं पढ़ता हूँ। आपने भी ये सुना होगा कि रेगुर मिट्टी को काली मिट्टी कहते हैं, और इसका काला रंग क्यों है? क्योंकि टिटनी फेरस मैग्नेटाइट नाम का अयस्क है, इसलिए इसका रंग काला है, ठीक है। इसी को लावा मिट्टी भी कहते हैं, किसको? रेगुर मिट्टी को। अच्छा, रेगुर मिट्टी के बारे में कभी कभी पूछा जाता है इसमें किस चीज़ की कमी होती है, तो नाइट्रोजन और पोटास और ह्यूमस, इन तीनों चीज़ की कमी होती है। फिर से बोलता हूँ, नाइट्रोजन, पोटास और ह्यूमस की कमी होती है रेगुर मिट्टी में या फिर काली मिट्टी में, ठीक है। आपको भी पता ही है कि कपास की खेती के लिए सबसे अच्छा जो मिट्टी होता है वो रेगुर मिट्टी यानी कि काली मिट्टी होता है। यही कारण है इसकी कपासी मिट्टी भी कहते हैं, ठीक है। अच्छा, कपास वैसे सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? गुजरात में। महाराष्ट्र, गुजरात और कर्नाटका एमपी में आपको ये चीज़ें मिल जाएगी, मतलब ये चीज़ें मतलब काली मिट्टी मिल जाएगी। और विश्व स्तर पर काली मिट्टी को क्या नाम, किस नाम से जानते हैं? चेरनोजेम कहते हैं, चेरनोजेम विश्व स्तर पर, ठीक है। काली मिट्टी बोलें या चेरनोजेम बोलें या कपासी मिट्टी बोलें, लावा मिट्टी बोलें, जो बोलना है सब एक ही रूप है। चेरनोजेम यानी कि काली मिट्टी आपको विश्व के मानचित्र पर यूक्रेन में मिलेगा, यूएसए में मिलेगा, कनाडा में मिल सकता है। अच्छा, एक दो खास बात यह है इस रेगुर मिट्टी या काली मिट्टी की कि इसमें जल धारण की सबसे ज़्यादा क्षमता होती है, और यही कारण है कि इसको स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहते हैं, क्योंकि सूखने पर इन मिट्टियों में दरार पैदा हो जाता है, तो इसको स्वतः जुताई वाली मिट्टी कहते हैं। उम्मीद है स्पष्ट हो गया होगा, सारा पुनः स्मरण रिवीजन हो रहा है आपको, क्योंकि वीडियो डालने का मेन तो यही है कि फास्ट रिवीजन हो जाए।
यही उद्देश्य है। देखिए मैं व्याख्या पढ़ देता हूँ, एक, एक तरह से फिर से हो जाएगा बातें सब। भारत में रेगुर मिट्टियों का निर्माण बेसाल्ट लावा के उपक्षय के कारण हुआ है। इस काली मिट्टी, इसे काली मिट्टी भी कहते हैं। ये मिट्टियां दक्कन ट्रैप के उत्तरी भागों में, विशेष रूप से महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात और आंध्र प्रदेश तथा कर्नाटक में पाई जाती है। ज्वालामुखी विस्फोट से निकलने, निकले लावा के ठंडे होने के उपरांत उसके उपक्षय से होने से काली मिट्टी या रेगुर मिट्टी या कपास मिट्टी का निर्माण हुआ है। तो तीनों एक ही नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न नहरों में से किसे दामोदर नदी से निकाला, निकाला गया है? तो एडन नहर जो है ये दामोदर नदी से निकाला गया है। अच्छा, एडन नहर, नहर जो है ये आज़ादी के बाद, बाद बना है या आज़ादी के पहले? ये आज़ादी के पहले का है, 1938 में। यूपीएससी में बहुत बार ऐसे पूछ देते हैं, फैक्ट नहीं पूछते हैं लेकिन पूछ देते हैं यूपी आज़ादी के पहले कि आज़ादी के बाद। तो दामोदर नदी से नहर निकाला गया है एडन नहर 1938 में, यानी कि आज़ादी के पहले में। दामोदर नदी के बारे में एक दो फैक्ट और हमने पहले पढ़ा था। इसको बंगाल का शोक या बंगाल का अभिशाप भी कहते थे। हुगली में मिलकर ये, हुगली नदी में मिलकर के ये बे ऑफ बंगाल में जाके बह जाता है। ठीक है, इसका उद्गम स्रोत कौन सा है? तो छोटा नागपुर का पठार। नेक्स्ट देखते हैं, कांडला निम्न में से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है कौन? कांडला। तो विकल्प सी इसका सही आंसर है। अच्छा, और आगे कुछ है क्या? गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है कांडला, एक फैक्ट ये हो गया। और फिर कार्गो हैंडल की मात्रा की दृष्टि से यह भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है, मतलब कि माल संचालन की दृष्टि से जो सबसे ज़्यादा जो कार्गो हैंडलिंग होता है वो इसी से होता है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन भारत में सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है? तो बेलाडीला खान सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है, इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में स्थित बेलाडीला, बेलाडीला कहाँ है? तो बस्तर जिले में है, मतलब छत्तीसगढ़ का बस्तर जिला में ही बेलाडीला खान है, जो क्या है? ये सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है, क्योंकि यहाँ से उत्पादित लौह अयस्क को विशाखापत्तनम बंदरगाह से जापान को निर्यात किया जाता है, तो ये भी एक फैक्ट है। नेक्स्ट, निम्न में से किस राज्य में टीन अयस्क का प्रमुख भंडार है? तो छत्तीसगढ़ में टीन अयस्क का प्रमुख भंडार है, विकल्प सी इसका सही आंसर है। इतना ही था, 2015 के री एग्जाम तक सब समाप्त हो गया। बहुत जल्द ही मैं अपलोड कर दूंगा सारा वीडियो को। तो थैंक यू. वीडियो कैसा लगा, क्या सुधार की संभावना है, सुझाव जरूर दीजिए और सुनिए, शेयर जरूर कर दीजिए। मेरे मेहनताना यही है आपसे, क्योंकि शेयर करने से ही सब्सक्राइबर बढ़ेंगे और मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा। Thank you.